नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से अपने YouTube channel rare facts में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Thomas Alva Edison के बारे में, जो कि एक आविष्कारक थे। एडिसन दुनिया के सबसे बड़े प्रायोगिक वैज्ञानिक हैं। एडिसन का जन्म 11 फरवरी अठारह को अमेरिका के ओहायो राज्य में हुआ था। सैमुअल ओगडेन एडिसन जूनियर और नैन्सी मैथ्यू इलियट एडिसन के माता-पिता हैं। एडिसन के नाम लगभग एक हज़ार तिरानवे पेटेंट है, जो उनकी मेहनत को दर्शाता है। अमेरिका के अलावा यूनाइटेड किंगडम, फ्रांस और जर्मनी में भी उनके नाम पेटेंट है। एडिसन एक गरीब परिवार से थे, उनकी आर्थिक स्थिति बहुत खराब थी। एडिसन को अल्प आयु में ही स्कूल से निकाल दिया गया था, तब उन्होंने अपनी माँ से ही ज्ञान प्राप्त किया था। एडिसन समय को पैसा और मेहनत को सफलता और संतुष्टि कहते थे। इलेक्ट्रिक बल्ब की खोज इनकी सबसे बड़ी खोज मानी जाती है। एडिसन बिजली का बल्ब बनाते समय दस हज़ार बार से अधिक असफल हुए थे। जब एडिसन दस हज़ार बार असफल हुए तो उन पर सवाल पूछा गया, तब उन्होंने कहा कि मैं फेल नहीं हुआ हूँ, मैंने दस हज़ार तरीके खोज लिए हैं जो काम नहीं करते। इस महान वैज्ञानिक की कोशिश के जरिए ही सारी दुनिया रोशन हुई थी। एडिसन ने अपनी पहली प्रयोगशाला दस साल की उम्र में ही बना ली थी। माँ ने एडिसन को एक रासायनिक पुस्तक दी थी। एडिसन उसमें से सारे प्रयोग कर डाले थे। एडिसन 12 साल की उम्र से बहरे थे। वह इसे अपनी कमजोरी नहीं बल्कि काम के लिए और अपने ध्यान पर एकाग्रता मानते थे। एडिसन ने 14 साल की उम्र में एक तीन साल के बच्चे को रेल के नीचे आने से बचाया था, तो उस बच्चे के पिता ने एडिसन को टेलीग्राम मशीन चलाना सिखाया था। एडिसन को टेलीग्राम चलाने के विषय पर एक स्टेशन पर नौकरी मिल गई थी, लेकिन एक हादसे के बाद उन्हें उसे गंवाना पड़ा। एडिसन को बचपन में प्रयोग के लिए पैसों की ज़रूरत थी, इसलिए वह सब्जी और अखबार बेचते थे। दोस्तों, पंद्रह वर्ष की उम्र में उन्होंने एक प्रिंटिंग प्रेस खरीदी और जिसके पत, वो पत्रिका छापते और खुद स्टेशनों पर वो बेचते थे। जब उनका कोई प्रयोग होने को होता तो वह बिना सोए लगातार चार से पाँच दिन तक भी काम करते थे, यहाँ तक कि वो खाना पीना भी छोड़ देते थे। सन 1900 तक एडिसन एक वैज्ञानिक के साथ साथ अमीर व्यापारी भी बन चुके थे। एडिसन ने अपने आठ साल में बहुत सारी बिजली स्टोर करने वाली बैटरी लगा दिए थे, जो कार में प्रयोग होने वाली बैटरियां लगती थी। एडिसन का एक प्रसिद्ध कथन है, जीनियस व्यक्ति एक प्रतिशत प्रेरणा और निन्यानवे प्रतिशत मेहनत से बनता है। अपनी पहली खोज के लिए उस समय एडिसन को लगभग चालीस हज़ार डॉलर मिले थे, जो इस समय सात लाख पचास हज़ार डॉलर के बराबर है। एडिसन लगभग 18 घंटे अपनी वर्कशॉप पर काम करते हुए बिताते थे। अलेक्जेंडर ग्राहम बेल द्वारा खोजे गए टेलीफोन में एडिसन ने कई सारे सुधार किए थे। एडिसन ने 1890 में फिल्मी कैमरा बनाया था, जो एक सेकंड में 25 फोटो खींच सकता था। मैरी स्टीलवेल और मीना मिलर से विवाह रचाने वाले एडिसन की छह संतानें थीं। एडिसन का निधन 18 अक्टूबर 1931 को हुआ था। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।